नमस्कार, आप Vocal TV देखना शुरू कर चुके हैं। फिलहाल हम छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के कुरुद तहसील में मौजूद मां मातंगी दिव्य धाम में दिव्य दरबार में हम मौजूद हैं। मां मातंगी दिव्य धाम दिव्य दरबार के पीठाधीश्वर हमारे साथ प्रेमा साई जी महाराज मौजूद। हम इनसे बातचीत करेंगे इस दिव्य दरबार की महिमा के बारे में। तो हम पहले भी आप लोगों को दिखा चुके हैं किस तरीके से हम लाइव तस्वीरों के माध्यम से खुद पर्ची बनाते हैं और जो पर्ची होती है महाराज जी की कृपा से बिल्कुल हम सही लिखते हैं और जो व्यक्ति के बारे में पर्ची बनाते हैं वो पत्रकार रहते हैं, वो सब कुछ चीज़ आप लोगों ने देखा है। इस दिव्य दरबार के बारे में हम बातचीत करेंगे आपसे, आपके व्यक्तिगत जीवन के बारे में बातचीत करेंगे और किस तरीके से आपको ये अलौकिक दिव्य शक्ति प्राप्त हुई, आपका गृहस्थ जीवन किस तरीके से, गृहस्थ जीवन में रहते हुए इस जीवन को जीना कहीं ना कहीं अपने आप में एक, अ, अपने आप में एक बड़ा टास्क रहता है, हाँ, चुनौती भरा रहता है। तो उस तरीके किस तरीके से आप उस जीवन को जी रहे हैं और कैसे लोगों की जो भी समस्या है उसको निजात दिला रहे हैं। सबसे पहले तो आपका Vocal TV में स्वागत है महाराज जी। माँ मातंगी दिव्य दरबार के बारे में बातचीत हम करेंगे, लेकिन सबसे पहले व्यक्तिगत जीवन के बारे में, कब से, किस उम्र में आपको, किस पड़ाव में आप थे तो आपको लगा कि आपके अंदर कोई चमत्कारी, कोई दिव्य शक्ति है?
नहीं, मेरे अंदर कोई चमत्कारी दिव्य शक्ति नहीं थी।
जी।
7 या 8 साल के उम्र में मैंने घर का त्याग किया और आसाम की तरफ जो है मैं गया और गुवाहाटी से मेरे गुरुदेव की भेंट हुई मेरी और फिर वहाँ 14 साल मैं रहा और तीनों महाविद्या की अलग-अलग साधनाएं की।
जी।
14 साल साधना करके फिर 2016 से मैं दरबार लगाना चालू किया हूँ।
2016 से आप दरबार लगा रहे हैं। जैसे आपने बताया कि आप 14 साल गुरु के सानिध्य में रहे, तो जैसे 8 साल की उम्र बहुत छोटी उम्र होती है, और वो क्या ऐसा कारण बना जिससे आपको गृह त्याग करना पड़ा?
बहुत छोटी उम्र है। कारण एक था, देखिए सबसे बड़ी बात ये थी कि घर का जो वातावरण था वो बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक था और मेरे पिताजी के जितने मित्र थे वो जब भी बैठते थे तो चर्चा ये होती थी महाभारत में कौन है, उसका भाई का नाम क्या है, कोई लड़ाई करेगा नहीं ये नाम नहीं है, फिर वो लड़ाई करेगा अरे ये नाम था, नहीं उसके इतने भाई थे।
जी।
ऐसी जो है राम कथा के ऊपर, भागवत कथा के ऊपर अलग-अलग चर्चाएं चलती थी, आध्यात्मिक चर्चा रहती थी हमेशा। मैं उसमें बैठा रहता था पिताजी के बाजू में, सुनता था चर्चाएं।
हम्म।
फिर कुछ चमत्कारी चर्चाएं, साधु संतों की चर्चाएं चलती थी। तो कुछ ऐसी चमत्कारी चर्चा जो कामरूप कामाख्या के बारे में होती थी, कभी कि माचिस के डिब्बी में इंसान को मक्खी बना देते हैं, किसी को कुत्ता बनाते हैं, गाय बनाते हैं, ऐसी चर्चाएं थी। तो मुझे भी ऐसा लगता था कि अगर इतनी चमत्कारी शक्ति है, भूत प्रेत पिशाच ये सब होता है और मनुष्य को इतने कष्ट मिलते हैं, तो ज़रूर हमने इस विद्या को नज़दीक से देखना चाहिए, इसको परखना चाहिए और इसकी प्राप्ति करनी चाहिए, इसे साधना चाहिए। इस उद्देश्य से मैं घर का त्याग करके इस दिशा में बढ़ा था। जन कल्याण था इसके पीछे कि जन कल्याण करेंगे।
जैसे गृह अच्छा, जब आप घर से निकले थे तो माता पिता को पता था या किसी को कुछ नहीं पता था?
नहीं, मैं घर से भाग गया था।
अच्छा, घर से भाग गए।
हाँ, एक सेलोरा टीवी थी, वो अठारह सौ रुपये में एक मुस्लिम को बेचा था, वो भी बता रहा हूँ।
जी। जी।
अठारह सौ रुपये में बेच कर मैं भाग गया था घर से।
उस समय अट्ठारह सौ रुपये में। ये बात 2002 की होगी?
अठारह सौ रुपये। नहीं नहीं, उससे भी पुरानी है। नहीं, 2002 के आसपास की।
2002 के आसपास की।
हाँ हाँ, उसके आस आठ वर्ष, उससे भी पहले की बात है, क्योंकि 91 का मेरा जन्म है, तो लगभग 99 98 के दरमियान, हाँ वही उस समय की बात।
उस समय उम्र आठ वर्ष रही होगी। नाइन्टी नाइन करीब करीब दो हज़ार तो जैसे उन चौदह सालों में घर से कोई संपर्क रहा?
हाँ, संपर्क तीन साल तक मैंने कोई संपर्क नहीं रखा, तीन साल के बाद संपर्क हुआ था और वो समय टेलीफोन होता था।
हाँ, तार वाला।
तो हाँ, तो हमारे घर के पास एक किराना शॉप थी, वहाँ पे टेलीफोन था, तो उस टेलीफोन पे फ़ोन करके संपर्क होता था।
जी।
तो पिताजी ने कभी मुझे वापस नहीं बुलाया, बोले बेटा ठीक है तुझे सीखना है सीख, क्योंकि मैंने कहा कि मेरे पिताजी ने बहुत सपोर्ट किया और आध्यात्मिक थे बहुत ज़्यादा, तो इसलिए कभी उन्होंने रोका नहीं मुझे।
जैसे घर वाले हम्म। जैसे माँ का एक प्यार मार्मिक होता है, मातृत्व प्रेम जमा।
नहीं, माता माता जी का प्रेम मुझे नहीं मिला, जब मैं एक साल का था तभी माता जी की मृत्यु हो गई थी।
अच्छा, पिता का ही सानिध्य जो भी था।
हाँ, पिताजी का और मेरे बहन का।
बहन, जैसे इस दिव्य दरबार के बारे में बातचीत हम कर लेते हैं, फिर व्यक्तिगत जीवन में आते हैं।
हम्म।
सबसे पहले ये क्या है, ये जो एक माला हमको दिख रहा है, इसके बारे में बताइए।
देखिए, यहाँ पर माँ मातंगी विराजमान है और माँ मातंगी को जो है पूरी प्रकृति मानी जाती है, तो इसलिए जो है माता रानी का जो वर्ण है वो भी हरा है, तो, तो इसीलिए माता रानी को जो है अलग-अलग पत्तों की माला रोज चढ़ाई जाती है, पूरे पत्तों से सजाया जाता है।
जी। जी। जैसे मैं अमूमन हर और मंदिरों में जाता हूँ तो देखता हूँ वहाँ फूलों की माला होती है।
हाँ, फूलों की, मैं वही कहा, माता रानी जो है खुद प्रकृति है, तो प्रकृति से इन्हें जोड़ा जाता है, पूरी सृष्टि इनके अंदर समाहित है।
हाँ। अच्छा। जी।
सृष्टि में माता रानी नहीं है, पूरी सृष्टि माता रानी में समाहित है और इसीलिए जो है अलग-अलग पत्तों की माला रोज यहाँ पे चढ़ाई जाती है।
हम्म। जैसे पत्ते, आज ये किस पत्ते की माला है ये?
ये अ, अशोक की तरह होता है, कोई पेड़ है सामने उसका है।
अच्छा, मतलब ये बदलता रहता है।
बदलता रहता है, रोज अलग-अलग होता है, कभी आम का होता है, कभी बरगद का होता है, पीपल के भी पत्ते होते हैं।
अच्छा, ये यहाँ नाग देवता विराजमान।
हम्म। नाग देवता इसलिए विराजमान किया है क्योंकि आ, सामने बहुत बड़ा ये है, वन है, तो विशेष कृपा बनी रहे सबके ऊपर, भक्तों के ऊपर, इसलिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये नारियल यहाँ पे क्यों रखा गया है?
हम्म। क्योंकि ये माँ मातंगी है और माँ मातंगी के सामने उनके खजांची बैठे हुए हैं।
अच्छा, ये खजांची है।
हाँ, उनका हिसाब किताब रखने वाले और इनका, हाँ हाँ, तो यहाँ पे राजकोष है खजांची का।
माँ मातंगी खजांची राजकोष ये। अच्छा, ये राजकोष है।
हाँ, यहाँ पे
इस राजकोष के बारे में कुछ बताइए।
इस राजकोष में जो है आप देख सकते हैं, इसके अंदर ऐसा धन होता है, तो कोई भी व्यक्ति जो आता है यहाँ पे दर्शन करता है, जिसका व्यापार हो या कर्ज में डूबा हो या घर का कार्य अधूरा पड़ा हो, तो इसमें आता है, कोई भी हाथ डाल के जो एक नोट मिले वो नोट जैसे जैसे हाथ डालेगा और कोई भी एक ही नोट लेना है, उससे ज़्यादा नहीं, एक नोट उठाएंगे और इसे अपने व्यापार में लगा देंगे, तो दिन में दिन उनकी प्रगति होगी।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर एक साल बाद ये कर्ज लौटाना भी है, क्योंकि देखिए ईश्वर से लिया गया जो कर्ज है वो धन धान्य वैभव ऐश्वर्य और समृद्धि से जो है भरपूर रखता है मनुष्य को।
अच्छा। जैसे हाँ। ये तो भारत में ऐसा पहला दरबार होगा जहाँ पे
और एक साल बाद इसे आके लौटाना है और आप अपनी इच्छा से जो ऊपर देना चाहे वो दे सकते हैं और इसे कभी निकाला नहीं जाता, इसका धन यही पड़ा रहता है।
अच्छा।
मतलब इसका हिसाब हमारे पास नहीं है, इसका हिसाब माँ के खजांची के पास, हमारा इससे कोई लेन देन नहीं है।
अच्छा, ये हर समय ऐसे ही माँ के पास है। अच्छा, खजांची के पास। जैसे ये माँ की जो प्रतिमा है अ, स्थापित जो भी किया गया, इनका सर अलग है, धड़ धड़ से अलग है।
हाँ। हाँ। हाँ, सर अलग इसलिए है, ये माँ छिन्नमस्ता है, दस महाविद्या में से एक है और इनके साथ जया विजया है, इनकी साथ रहते हैं।
अच्छा, छिन्नमस्ता। हाँ। अच्छा, जया विजया।
हाँ, तो इनको भूख लगी थी तो माता रानी ने अपना शीश काट कर अपने रक्त से इनकी प्यास बुझाई थी दोनों की।
हम्म।
उनके हाथ में प्याला दिख रहा है, जया विजया।
जया। हम्म।
तो माँ छिन्नमस्ता ने अपना शीश अलग किया और उनको अपने रक्त से इनकी भूख मिटाई।
तो ये जया विजया माँ की सेवादार थी।
हाँ, सखी साथ रहते।
अच्छा, सखी साथ थी।
हाँ, ये दान पेटी है।
ये यहाँ दान पेटी है। अच्छा, ये ताला जैसे मैं देख पा रहा हूँ कि पूरा घंटी लगा हुआ है और इसमें ताले बंधे हुए हैं।
हाँ, घंटी लगा। इस ताले का भी महत्व है और घंटी का भी महत्व है।
क्या है इसका महत्व?
देखिए यहाँ पर जब व्यक्ति आता है दूसरे पेशी में तो वो अपने साथ एक घंटी, संकल और ताला ले आता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये ताला, हाँ, संकल से बांधने के बाद उसे ताला लगा दिया जाता है।
ये जिसको संकल्प चैन सीकड़ को।
एक चाबी यहाँ जमा कर दी जाती है और एक चाबी वो अपने साथ ले जाते हैं और अपने घर पे रखते हैं।
हम्म।
वो चाबी जहाँ रहेगी, उस जिस घर में वो चाबी रहेगी उस घर की सुरक्षा माता रानी करती है।
होगा। अच्छा।
संकटों से बचाती है, अकाल मृत्यु से बचाती है।
जैसे ये जो ताले बंधे हुए हैं और ये घंटियां बंधी हैं, इनको भी सिद्ध किया जाता है।
हाँ, इसे सिद्ध किया जाता है, मंत्र से अभिमंत्रित करके दिया जाता है, फिर वो बांध देते हैं यहाँ का।
अच्छा, मतलब जैसे लोग मान लीजिए बाहर से लेके आए घंटी और सीकड़, पूजा पाठ जहाँ हम्म।
हाँ, तो वहाँ पे जाएंगे, पूछताछ कार्यालय में जाएंगे, वो अभिमंत्रित करके देंगे, वो अपने ऊपर से तीन बार उतार के या बांध देंगे।
बांध देंगे और एक चाबी अपने पास रखेंगे, एक जमा कर देंगे।
हम्म, हाँ, एक, हाँ, वो चाबी होना अति आवश्यक है उनके घर पे, तभी वो रक्षा करेंगे।
हम्म।
चाबी का बड़ा एक ये है, संपर्क है।
अच्छा, चाबी होना चाबी होना जरूरी है।
हाँ।
जैसे अमूमन देखा जाता है कि मंदिर में टाइल लगा दिए जाते हैं, अ, संगमरमर होती है सफ़ेद सफ़ेद, यहाँ पे ये मिट्टी है, सॉरी गोबर है और ईंटें हैं लिपा।
हम्म। हाँ। हाँ। गोबर, गाय का गोबर है, गाय के गोबर से रोज लिपा जाता है। देखिए इससे सकारात्मक ऊर्जा आती है, नकारात्मक ऊर्जा दूर जाती है।
हम्म। हम्म।
इसके ऊपर चलने से भी कई रोग मिट जाते हैं मनुष्य के, कई ऐसे जर्म्स होते हैं जो नष्ट हो जाते हैं इस पे चलने से ही।
जी। जी।
हाँ, तो इसलिए यहाँ पे करते हैं और रोज इसको लिपा जाता है।
रोज जैसे उधर मैं देख पा रहा हूँ चुनरियों में नारियल बंधे हुए, उसकी क्या महत्ता है, क्या विशेषता है?
हाँ, आइए बताता हूँ।
जैसे अभी आप बताएं कि गृहस्थ जीवन भी जी रहे हैं, तो परिवार में और कौन-कौन है अभी?
हाँ, तो परिवार में मेरा एक बेटा है, पत्नी है, हम तीन ही लोग रहते हैं इधर।
जी। तीन लोग।
हाँ,
जैसे ऐसे कार्य जैसे सनातन का ऐसा कार्य है, पूर्ण कार्य है, उसमें परिवार वालों को एक शिकायत रहती होगी कि ये समय नहीं दे पाते।
हाँ। हाँ, शिकायत तो मैं बताऊंगा, पहले इसके बारे में बता दें
हाँ, पहले इसके बारे में क्या है ये नारियल और ये प- वस्त्र पीताम्बर है, केसरिया वस्त्र है, लाल वस्त्र।
कि ये जो ये जो लाल नारियल है, जब पहली बार यहाँ पर लोग आते हैं तो इस तरह का एक लाल नारियल सामने से खरीदते हैं और अपने ऊपर से उतार के इसको बांध देते हैं।
जी। अच्छा।
और जो भी उनकी मनोकामना होती है, जैसे मान लीजिए किसी का विवाह नहीं हो रहा है, माता रानी से प्रार्थना करेगा कि मेरा जल्द विवाह जुड़ जाए, प्रार्थना करके नारियल बांध देगा।
अच्छा। जी।
या किसी की अर्जी नहीं लग रही है, वो प्रार्थना करेगा हे माता रानी मेरी अर्जी लग जाए, मेरा पर्चा बन जाए। जो भी कामना अलग अलग होती है वो कामना करके नारियल बांधते हैं।
अलग अलग जैसे ये कलर अलग अलग है, कोई सफेद है, काला है, पीला है, लाल भी है।
कलर अलग। ये जो काला है ये प्रेत बाधा के लिए है, संकट निवारण के लिए भी काले इसमें बांधते हैं।
अच्छा। हम्म।
शनि ग्रह से परेशान है, राहु केतु से परेशान है तो भी काले कपड़े में बांधते हैं यहाँ पर।
काला मतलब कोई कष्ट है और लाल जो है वो मनोकामना है।
कष्ट निवारण, मनोकामना के लिए।
और सफेद पीले का क्या महत्व है?
सफेद जो है पितृ दोष से मुक्ति के लिए। हाँ हाँ, अगर किसी के पितृ अगर प्रेत योनि में है तो उनसे उनको मुक्ति मिले, या पितृ बाधा है तो उससे मुक्ति मिले, या फिर उनके अगर पितृ जो है वो अच्छे हैं लेकिन उनको बल मिले, इसलिए बांधते हैं इस कामना से।
पितृदोष। हम्म। और पीला?
पीला नारियल जब दूसरे बार पेशी पे आते, तीसरे बार, तब इसे बांधते हैं और इसे बांधते हैं अभिमंत्रित करके।
तीसरे बार। हम्म। जैसे ये जो भी नारियल
और जब वो चौथी बार जब आएंगे तो कोई भी एक पीला नारियल, ऐसा नहीं कि मैंने ये बांधा मुझे यही खोलना है, हाँ, वो तीसरी बार आके बांधेगा और जब चौथी पेशी में आएगा तो कोई भी एक पीला नारियल खोलेगा और वो अपने साथ घर पे ले जाके बांध देगा या पूजा घर में या तिजोरी में रखेगा।
हम्म। कोई भी। हम्म।
इससे ये माना जाता है कि इस नारियल के अंदर माता रानी की विशेष कृपा है।
नारियल के अंदर मतलब इस नारियल को पुनः ले जाके अपने घर में रखना है, पूजा वाले स्थान पे जहाँ भी।
हाँ, नारियल के अंदर पुनः ले जाके रखना है, पूजा वाले स्थान में घर में बांध देंगे तो इस तरह से उस रक्षा करेगी।
अच्छा, यहाँ पे घी के दीपक दिख पा रहे हैं। इस दीपक अच्छा, नीला भी, नीला सड़ी की शनि की सड़क।
ये एक देखिए नीला भी है, ये शनि की साढ़े साती के लिए। हाँ, शनि की साढ़े साती है तो बांध देंगे, तो शनि की साढ़े साती का जो प्रकोप है वो ऊपर नहीं आएगा।
अच्छा, ये दीपक यहाँ सजाए गए हैं, इस दीपक का क्या महत्व?
देखिए ये दीपक जो है उनके अंदर जो नकारात्मक ऊर्जा है उसका नाश हो, इस कामना से जलाया जाता है।
हम्म।
साथ ही साथ इस कामना से भी जलाते हैं, मान लीजिए किसी का नंबर नहीं आ रहा है, किसी का पर्चा नहीं बन पा रहा है, दो बार तीन बार हो गया वापस जा रहा है, तो यहाँ आके दीपक जलाता है और प्रार्थना करता है कि मेरा पर्चा बन जाए, मेरा नंबर लग जाए, इसलिए भी दीपक जलाते हैं।
हम्म।
और देखिए ये गर्भगृह है, जैसे मैंने कहा ये मंदिर जो है अभी अधूरा है, पूरा बना नहीं है, गर्भगृह है।
हम्म। ये भी गर्भगृह।
ये तीनों गुंबद एक बड़े गुंबद में आएगा और सामने एक विशाल सभागृह होगा।
हम्म। हम्म।
तो अभी ये बनना है। और क्या है, मंदिर की पवित्रता को देखते हुए हर किसी को अंदर जाने की अनुमति नहीं है, क्योंकि पवित्रता का ध्यान रखना है।
अनुमति। हम्म। जी।
तो इसलिए लोग यही दीपक जला के ऐसी माँ को दिखा के यहाँ रख देते हैं, मतलब उन्होंने माता रानी को दीपक जलाया, समर्पित किया है।
मतलब हाँ, माँ को समर्पित कर दिया। हम्म।
और यहाँ पर जो है हाँ, धूप दीप यहाँ पर जला देते हैं।
ये धूप दीप अगरबत्ती के लिए स्थान है।
हाँ हाँ।
जैसे सबसे पहले बातचीत में पता चला तो जो आपका दरबार था वो उड़ीसा में लग रहा था।
उड़ीसा में लगता है।
शुरुआत कब से हुई उड़ीसा में, मतलब कब से आप दरबार लगाना?
शुरुआत उड़ीसा में दरबार हमारा 2021 में बना था, 21 में।
21 में। जी।
लेकिन वहाँ का जो मौसम है, टेम्परेचर है, वो हर किसी को सूट नहीं होता था, लोग बीमार पड़ते थे।
हाँ।
और दूसरी बात जो है वहाँ पे साइक्लोन का बड़ा खतरा रहता था, तो इसलिए यहाँ पर बनाया गया।
हाँ, खतरा रहता है।
हालांकि वो दरबार पूरा पक्का नहीं था, प्रीकास्ट वॉल से बना था, अब वहाँ पे भी पक्का बनाया जाएगा।
हम्म। यहाँ तो पक्का और यहाँ पे लगातार काम चल रहा है।
पक्का, हाँ, लगातार।
जैसे मैं अभी क्वेश्चन पूछा, बीच में क्वेश्चन कट गया।
हम्म, हाँ,
गृहस्थ जीवन में रहते हुए संन्यास जीवन को जीना किस तरीके से चुनौतीपूर्ण है?
हाँ। नहीं देखिए, संन्यास जीवन नहीं है ये, गृहस्थ जीवन और संन्यास जीवन दोनों अलग है।
हम्म। जी।
लेकिन कई गृहस्थ संत हुए हैं, कई ऋषि मुनि हुए हैं जो गृहस्थ रहे हैं, लेकिन हमेशा ये शिकायत रहती है कि आप घर के लिए समय नहीं देते।
जी। समय नहीं देता।
अब जैसे कई बार ऐसा होता है कि मुझे तो एक ही पुत्र है, मैं यहाँ दरबार में बैठता हूँ, कई बार ऐसा होता है कि मैं रात भर दरबार में बैठा और घर जाऊँगा तो वो सोए हुए होते हैं, और जब मैं सो जाता हूँ तो वो उठ के स्कूल के लिए निकल जाते हैं, और वो स्कूल से वापस आने के पहले मैं रेडी होके यहाँ आ जाता हूँ।
जी।
तो कई बार ऐसा होता है कि 10-10 दिन एक दूसरे से बात नहीं कर पाते, बस वो मुझे सोए हुए देखेंगे या मैं उनको सोया हुआ देखूंगा, ऐसी अवस्था।
एक पिता होने के नाते जो एक जिम्मेदारी होती है संतान के प्रति, वो कहीं ना कहीं मन में खटकता होगा कि मैं उसको अच्छे से निर्वहन नहीं कर पा रहा। ये थोड़ा व्यक्तिगत है लेकिन
ऐसा हाँ, ऐसा ज़रूर महसूस होता है। महसूस क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखिए मनुष्य शरीर है, ज़रूर महसूस होगा, भावनाएं हर किसी में होती हैं, तो महसूस ज़रूर होता है। लेकिन मैंने जो अपना जीवन है माता रानी को समर्पित किया, और मैं यही सोचता हूँ कि मेरा एक ही उद्देश्य है, माता रानी जो है हर घर घर तक जाए, देश विदेश तक जो है माता रानी का जो परचम लहराए, यही मेरा उद्देश्य है। और मेरे जो पुत्र हैं उनकी शिकायत होती है कि आप बात नहीं करते, समय नहीं देते, कई बार जिद भी करते आज मत जाओ, लेकिन उनको फिर बड़े प्यार से समझाना होता है, काफ़ी दूर से लोग आए हैं, उनकी टिकट है, किसी के पास पैसा है नहीं है, लोग ठंड में सो रहे हैं, ऐसा समझा के फिर उनका मन परिवर्तित करके फिर आना होता है। और पत्नी की तो होती है शिकायत, तो उनको मैं हमेशा कहता हूँ देखो विवाह करने से पहले सोचना था। मैं हमेशा कहता हूँ पुलिस, डॉक्टर और हम जैसे लोगों से विवाह नहीं करना, ये मैं समझाता। अब किया है तो झेलना पड़ेगा ऐसा।
जैसे अमूमन जो दिव्य दरबार जिनके अंदर चमत्कारी शक्तियां होती हैं, इतनी सहजता से वो बातचीत नहीं करते और लोगों से मिलना जुलना भी बड़ा दुष्कर होता है।
हम्म।
जैसे मैं आप आए उसके पहले हम लोग आ चुके थे, हमारी टीम मौजूद थी।
हम्म।
जब आप यहाँ गाड़ी से उतरे तो मैं देखा कि आप 20 मिनट तक वहीं एक मुद्रा में खड़े थे, लोग आपसे आके मिल रहे हैं, आप उनके ऊपर अपने सिर पे हाथ फेर रहे हैं, जो भी प्रक्रिया थी वो चल रही थी।
देखिए सबसे पहली बड़ी बात यह है, जो ज़मीन से जुड़ा हुआ इंसान है ना, वो कितने भी ऊपर चला जाए, वो ज़मीन से जो अपनी पकड़ है वो बनाए रखता है, ज़मीन की पकड़ नहीं छोड़ता है।
जी।
और जैसे मैंने कहा कि मैं कोई बहुत बड़े घर से नहीं रहा हूँ और माता रानी की कृपा है और मैं आपको यही बताऊँगा कि मैं इस धाम का कभी खुद को मालिक नहीं समझा, मैं नौकर हूँ। मैं माता रानी से यही कहता हूँ कि भले ये ज़मीन मेरे नाम हो, लेकिन मैं आपका नौकर हूँ, आपने इसलिए चुना, ये बहुत बड़ी बात है।
जी।
और मैं यही सोचता हूँ कि मैं यहाँ पे एक सर्विस कर रहा हूँ, जब तक हो बस बाकी सेवा कर रहा हूँ, नौकर की तरह मैं यहाँ हूँ।
माँ की सेवा हो रही है।
जो भी सुख संसाधन वगैरह है वो ठीक है, इस पद पे बैठा हूँ इसलिए मिल रहा है, लेकिन उस पर कभी अहंकार नहीं है मुझे। और माता रानी की इतनी कृपा रही है कि देखिए अक्सर जो है व्यक्ति के पास मान सम्मान बढ़ता है तो अहंकार आ जाता है, लेकिन अहंकार कभी हमारे ऊपर घर नहीं कर सका।
जी। वही मैं सहजता ही देख के ये सवाल भी पूछा आपसे।
और हमेशा मेरी एक कोशिश रहती है, ठीक है पर्चा बने ना बने, लेकिन लोगों से मिलो, उनके दुख को समझो। अगर किसी का पर्चा नहीं भी बना, लेकिन अगर मैं उससे मिलता हूँ, अगर उसके कंधे पे हाथ रख दिया या सर पे हाथ रख दिया, तो भी उसको ये लगता है गुरुजी ने स्पर्श किया और सुकून मिलता है।
सुकून मिल जाता।
एक विश्वास है कि अब मुझे कुछ नहीं होगा और अगले बार तक आने का आत्मविश्वास और ऊर्जा उसके अंदर भर जाती है। तो कई लोग दूर-दूर से आते हैं तो उनकी इच्छा रहती है एक फ़ोटो गुरुजी के साथ ले लूँ, गुरुजी के साथ थोड़ी बात कर लूँ या गुरुजी मेरे तरफ देख लें, तो वो इच्छा पूरी हो जाती है।
जैसे
फिर वो जो 30-40 घंटे का जो सफ़र है वो कहीं उनके लिए दुखदायक नहीं होता है, वो गम नहीं रहता कहीं उनके मन में।
जैसे अमूमन मैं देखते आया हूँ कि आप मीडिया से दूर रहते हैं।
हाँ।
अब मीडिया आप तक पहुँच रही है, जो भी प्रसिद्धि आपकी है, महत्ता है, लोगों तक पहुँच रही, तो हम लोग भी अब आ रहे हैं, आपसे बातचीत कर रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं।
हाँ। जी।
तो मीडिया के माध्यम से आप क्या कहना चाहेंगे और सनातन धर्म की आपके अनुसार से परिभाषा क्या होनी चाहिए?
नहीं देखिए, मीडिया जो है स्तंभ है, चौथा स्तंभ कहते हैं और मीडिया से हम दूर नहीं भागते हैं, ठीक है।
जी।
मीडिया
नहीं, मीडिया से दूर नहीं भगते, अमूमन दूर रहते हैं।
नहीं दूर नहीं, हाँ, नहीं मीडिया से ना दूर रहते ना भागते, दोनों बात।
भगना अलग होता है, अगर आप भगते तो यहाँ बातचीत नहीं हो पाती। जी।
मीडिया का पूरा सम्मान करते हैं, लेकिन क्या होता है कि समय उतना नहीं मिल पाता, लेकिन जब भी समय मिलता है हम समय देते हैं और पूरा सम्मान करते हैं, क्योंकि मीडिया ही एक बहुत बड़ा प्रचार माध्यम है, एक दूसरे से कनेक्ट करने में बहुत बड़ा महत्व रखता है।
जी।
तो इसलिए जो है पूरा मीडिया ने बहुत सपोर्ट भी किया है, ऐसा नहीं है, बड़े-बड़े नेशनल चैनल ने भी सपोर्ट किया है, दिखाते हैं। जैसे अभी न्यूज़ नेशन पे भी हमारा आते रहता है, जी न्यूज़ पे भी अभी आने वाला है, तो सपोर्ट अच्छा है।
जी। जैसे मैं आपसे पूछा कि सनातन धर्म की वास्तविक परिभाषा क्या होनी चाहिए, ये सवाल इसलिए है कि क्योंकि अपने धर्म में ऐसे बहुत से पाखंडी बाबा भी हैं जो दुष्प्रचार उनका हो रहा है अपने धर्म का।
हम्म।
वास्तविक परिभाषा क्या होनी चाहिए आपके अनुसार सनातन धर्म की?
नहीं देखिए, एक बात है, जहाँ असली पुलिस है तो नकली पुलिस भी कहीं ना कहीं आपको देखने मिलते हैं, वर्दी पहन के चले गए।
बात यही है कि अधूरा ज्ञान, देखिए धर्म के प्रति अगर आपका पूरा ज्ञान होगा तो आप असली और नकली को परख लेंगे।
जी।
तो इसलिए हम कहेंगे कि अपने धर्म के प्रति थोड़ा सजग हो जाइए, अपने शास्त्रों के और ग्रंथों का जो है थोड़ा अध्ययन करें, पाठ करें, तो इस तरह की चीज़ों से बचेंगे। और देखिए ढोंगी पाखंडी जो लोग हैं, तो ऐसा तो मैं नहीं कहूँगा कि किसी के बारे में गलत कहा जाए। अब कौन किस स्तर पे कार्य कर रहा है वो तो हम नहीं जानते किसी के बारे में ना, ऐसा।
जी। जैसे इस दिव्य दरबार आप बताया कि उड़ीसा में साल 2021 से आप दिव्य दरबार लगाना शुरू किए, तो किस तरीके से इस दिव्य दरबार की महत्ता लोगों तक पहुंची और अभी कहाँ-कहाँ से लोग इस दिव्य दरबार में आ रहे हैं?
नहीं देखिए दरबार तो बहुत प्रचलित है।
जी।
अगर तंत्र विद्या से कहीं मुक्ति मिलती है तो इस दरबार में, और तुरंत रिजल्ट है। देखिए दो दवा होती है, एक अंग्रेजी और एक आयुर्वेदिक। तो आप इसे ये कह सकते हैं अंग्रेजी दवा की तरह ये फास्ट रिजल्ट देता है ये धाम, और बहुत जल्द देता है रिजल्ट।
जी।
तो यहाँ पर जो है पर्चा तो बनता है लेकिन दुख निवारण है। और यहाँ पे साक्षात माँ मातंगी विराजमान है, जो नील सरस्वती भी है और तां, तांत्रिक सरस्वती भी कहा जाता है इन्हें।
माँ मातंगी का बीच में प्रत- प्रतिमा जो है। अच्छा, इनको ये माँ मातंगी है।
तो हाँ, माँ मातंगी को तो इन्हीं के सामने जो, इन्हीं से जो है तंत्र की उत्पत्ति है और समाप्ति भी यही है।
अच्छा।
तो सृष्टि का ऐसा कोई तंत्र नहीं है जो इनके सामने टिके।
अच्छा।
और इस सारे सुख संसाधन प्रदान, इस सृष्टि पे जितने भी सुख संसाधन है सबको प्रदान करने वाली ये देवी है। आत्मिक, भौतिक सभी प्रकार के सुविधा है, भौतिक जितने भी वो प्रदान करती है माता रानी।
जैसे यहाँ पे छत्तीसगढ़ में आपका ये मातंगी जो ये धाम है, यहाँ पे आप कितने दिन उप- मतलब रहते हैं, लोगों के जो भी समस्या है उसका निवारण करते हैं?
देखिए जब मैं यहाँ हूँ तो दरबार चलता ही रहता है।
अच्छा।
इसमें दो प्रकार का दरबार है। देखिए कुछ लोग ये बोलते हैं कि अगर गुरुजी है तो आप पैसा क्यों लेते?
हम्म।
देखिए अर्थ के बिना व्यवस्था नहीं है और व्यवस्था के बिना अर्थ नहीं है।
हाँ, इतनी बड़ी व्यवस्था है तो उसके लिए अर्थ की जी।
इतनी बड़ी जो व्यवस्था बन रही है, अब मैंने तो कहा कि मैं अपने जेब से तो कुछ नहीं लगा रहा हूँ और ना मेरी इतनी कैपेसिटी है कि मैं ये सब बना सकूँ।
जी।
तो ये जो बन रहा है उन्हीं के सुविधा के लिए बन रहा है। अब जैसे देखिए यहाँ पे एक हॉल है, ये लेडीज हॉल है और उसके आगे एक जेंट्स हॉल है, और दोनों को हमने सेपरेट रखा है।
हम्म। जी। हम्म।
दोनों का शौचालय अलग है, एक अलग अलग यूनिट बनाया हुआ है।
जी।
तो अगर कोई पति पत्नी भी आए तो उनको अलग रहना है, पत्नी लेडीज हॉल में और पति जेंट्स हॉल में। अगर मिलना है तो बाहर आके मिलेंगे। इतनी हमने सुविधा रखी है प्राइवेसी की सबके, बहुत सोच कर।
हम्म।
और ये जो निर्माण कार्य हो रहा है इस दरबार में आने वाली जो निधि है उसी से हो रहा है।
जी।
बाकी और इसमें कोई ज़्यादा दान नहीं है और हमने किसी से दान लिया भी नहीं है।
इतना सक्षम ये दरबार है, जो भक्तगण आते हैं पेड में, जिनके पास समय कम होता है या जिनकी क्षमता होती है कि पेड़ अपना काट करा सके, वो पेड़ में आते हैं और उसी निधि से इसका निर्माण कार्य हो रहा है।
हम्म। अच्छा, जो आज हम लोगों ने दरबार देखा वो अनपेड था।
ये निःशुल्क दरबार चल रहा है।
अच्छा, ये निःशुल्क
हाँ, तो हम दोनों बराबर रखते हैं, निःशुल्क दरबार भी है और पेड दरबार भी है। जिनकी क्षमता नहीं है, जिनके पास पैसे नहीं है, वो निःशुल्क दरबार का लाभ ले सकते हैं। उसमें सामग्री से लेकर सारी चीज़ निःशुल्क है और दोनों को समानता भाव से देखा जाता है, भेदभाव नहीं है किसी
सब कुछ। नहीं, उस दरबार में तो हम भी मौजूद रहे और करीब आधे घंटे हमारे साथ बातचीत आपकी हुई और दरबार में लोगों की अर्जियां लगाते हुए, लोगों की बातें को सुनते हुए, पर्ची बनाते हुए मैंने देखा, ऐसा कुछ नहीं लगा कि पेड है या अनपेड है। मैं मुझे मालूम ही नहीं था, अभी आपके मैं मुख से सुन पा रहा हूँ।
हाँ, देखिए निःशुल्क मतलब हंड्रेड परसेंट निःशुल्क।
जी।
इस इस निःशुल्क में आपको किसी तरह का एंट्री फीस भी नहीं है, एक रुपया भी एंट्री फीस नहीं है।
जी।
क्या कोई एंट्री शुल्क है? निःशुल्क मतलब हंड्रेड परसेंट निःशुल्क। इसमें हवन सामग्री मिलेंगी वो भी निःशुल्क, तंत्रघाट की सामग्री मिलेंगी निःशुल्क, और जो रजिस्ट्रेशन है उसका भी कोई शुल्क नहीं, पूरी तरह निःशुल्क।
बिल्कुल सब कुछ निःशुल्क है।
हाँ, और जो पेड है उसमें तो फिर पेड है, देखिए उसी से ये व्यवस्था बन रही है। और व्यवस्था हम हमारे लिए नहीं, आप ही लोगों के लिए बना रहे हैं।
जी।
आप ही लोग यहाँ रहेंगे, आप ही लोग इस सुविधा का लाभ लेंगे, तो आप ही लोगों के लिए हो रहा है, इसमें हमारा तो कोई लाभ नहीं है।
कब तक उम्मीद है कि पूरा मंदिर प्रांगण कब तक बन जाएगा? जैसे अभी केवल गर्भगृह और जी।
देखिए अभी गर्भगृह बना है, इस पे जो मंदिर बनना है इसको दो तीन साल लग सकते हैं, क्योंकि शिल्पकारिता का काम है पूरा, स्टोन में बनना है तो समय लगेगा दो तीन साल।
जी।
लेकिन दरबार जो है लगभग साल भर के अंदर पूरा रेडी हो जाएगा। बाकी
अच्छा, एक सवाल छूट रहा था, ये जो माँ की प्रतिमाएं हैं, तीन माँ की प्रतिमा लगी हुई है, तो ये प्रतिमा का विचार कैसे आया और क्या रूप देना है माँ को, ये स्वयं सिद्धि से ये माँ ने खुद बताया?
हाँ।
जैसे ये प्रश्न रहता है लोगों के मन में।
नहीं, ये ये जो रूप है, ये सारे रूप जो है जो कल्पना में आए अंदर माता रानी के द्वारा दिए, ये कल्पना भी माता रानी के द्वारा ही आती है, तो फिर उस तरह से बनाया गया है तीनों रूप को।
जी। अच्छा, कल्पना। जी। जी। तीनों रूप को।
और यहाँ पर देखिए और एक है कि यहाँ पर जो लोग आते हैं इनको व्यवस्था हो करके यहाँ पर जो है एटीएम भी बन रहा है।
जी। अच्छा, ये एटीएम बन रहा है।
हाँ, अब देखिए इतने आउटसाइड में एटीएम भी चालू हो जाएगा कुछ दिनों में।
हम्म।
ये जो आप देख रहे हैं निर्माण कार्य चल रहा है, वहाँ पे एटीएम चालू होना है, उस जगह एटीएम है।
अच्छा, ये एटीएम है। और उम्मीद है कि आने वाले समय में लोगों लोगों के रहने के लिए व्यवस्थाएं भी हो जाएंगी।
हाँ, व्यवस्था यही तो है, जहाँ अभी दरबार लगा है, इस साइड जो है वो दरबार हॉल है, वो अभी कुछ दो महीने में रेडी होगा तो लोग यहाँ रुकेंगे।
जी। जी।
अभी भी लोग रात में रुक ही रहे, बस शौचालय की व्यवस्था नहीं है क्योंकि उसका कार्य चल रहा है, टैंक वगैरह बनना है, हाँ, प्रगति पे है।
हाँ। प्रगति पे। हाँ, हर बड़े काम में समय लगता है।
तो लोग गांव में भी रुकते हैं, गांव में उपलब्ध है।
अच्छा, गांव में भी रूम स्टे टाइप का।
हाँ, रूम स्टे टाइप का है, लोग यहाँ पे कुछ जो भी है सौ डेढ़ सौ रुपए दे के रुकते हैं।
अभी।
हाँ, और भोजनालय तो सामने लगे हुए हैं, यहाँ पे भोजन करते जाकर लोग इस तरह।
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी आपका अपना कीमती समय देने के लिए। हमारे साथ माँ मातंगी दिव्य धाम के महंत कहें या फिर पीठाधीश्वर कहें, मौजूद रहे प्रेमा प्रेमा जी महाराज, प्रेमा साई महाराज। उनसे हमने बातचीत किया और जो दिव्य दरबार थी उसकी महिमा हमने खुद प्रत्यक्ष अपने कैमरे में कैद की। मैं खुद एक पर्ची लिखा और वो व्यक्ति मौजूद रहे मौजूद रहे। उनकी जो भी समस्या थी महाराज जी की कृपा हुई, दिव्य शक्ति हमको प्राप्त हुई, मैंने उस पर्ची को लिखा। वो सब चीज़ें, तस्वीरें आप लोग लाइव कैमरे में हमारे कैद हुई, आप लोगों ने देखा। और उसके बाद हमने सोचा कि एक व्यक्तिगत जो महाराज जी के जीवन की जीवनी है, कहाँ से शुरुआत हुई, बाल्यावस्था कैसी रही, परिवार में कौन-कौन रहे, किस तरीके से प्रेरणा मिली, कैसे गुरु की सानिध्य प्राप्त हुआ और अभी महाराज जी जैसे गृहस्थ जीवन को भी जी रहे हैं और ये परोपकार का जो काम है, सनातन धर्म को फैलाने का जो काम है उसको भी कर रहे हैं। किस तरीके से दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित करते हैं, सबके बारे में हमने बातचीत किया। महाराज जी बड़े ही सहजता भाव से हर हमारे प्रश्नों का जवाब दिया। अमूमन हमको देखने को मिलता है कि जिनको एक सिद्धि मिल जाती है, सिद्ध पुरुष हो जाते हैं, उनसे मिलना जुलना बड़ा मतलब ऐसे मिलना जुलना संभव नहीं हो पाता। खैर मीडिया का माइक हमारे पास है तो हमारे लिए सहज रहता है, लेकिन आम आप देखिए महाराज जी यहाँ खड़े हैं और आम के लोग महाराज जी देखिए आप बगल में बिल्कुल कोई दूरी नहीं है, यहाँ पे आराम से महाराज जी साथ में लोगों से बातचीत कर रहे हैं, जैसे घर परिवार के सदस्य करते हैं।
नहीं, पर इनसे पूछिए सरल है कि नहीं मुझसे मिलना? थोड़ा इधर कैमरा करिए। मुझसे मिलना सरल है या मुश्किल है?
तो ये इनकी विनम्रता कहीं ना कहीं लोगों को और प्रेरित करती है और जो हमारा धर्म है, सनातन धर्म, ये परोपकार से ही चलता है। जैसे हमारे धर्म का यही स्लोगन ही है कि हम लोगों के बारे में सोचते हैं, लोगों के बारे में विश्व कल्याण की भावना रखते हैं। उसी भावना को चरितार्थ करते हुए महाराज जी बड़े ही बेबाकी के साथ और बड़ी विनम्रता के साथ सरल शब्दों में हर वो बात जो हमने पूछी उसको समझाने का हर संभव प्रयास किया। फिलहाल Vocal TV की टीम मां मातंगी दिव्य दरबार कुरुद में मौजूद रही। आपको हमारा प्रयास कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताइएगा। हमारे सहयोगी अभिषेक दास के साथ मैं आशीष शुक्ला, Vocal TV, raipur, Chhattisgarh.